नमस्कार, मैं हूं राहुल चौधरी और DNP India में आपका स्वागत है। कांग्रेस ने अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में नहीं जाने का फैसला किया। राम मंदिर ट्रस्ट की ओर से पार्टी को कार्यक्रम में शामिल होने का न्योता मिला था। कांग्रेस ने इसे बीजेपी और आरएसएस का इवेंट बताकर अस्वीकार किया। न्योते को ठुकराए जाने के बाद सियासत गर्मा गई और बीजेपी ने इसका कनेक्शन तिहत्तर साल पहले सोमनाथ मंदिर के उद्घाटन से जोड़ दिया। इसे लेकर बीजेपी और कांग्रेस में वार पलटवार लगातार जारी है। बीजेपी ने कांग्रेस पर राम विरोधी होने का आरोप लगाया है। सात दशक पहले की याद दिलाते हुए उसने पूरे मामले में देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को भी लपेट लिया है। तब नेहरू ने तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सोमनाथ मंदिर के उद्घाटन समारोह में शामिल होने से रोका था। दोनों के बीच इसे लेकर खुलकर मतभेद सामने आए थे। तो चलिए आज आपको उस किस्से के बारे में बताते हैं। बात सात दशक पहले की है। तारीख थी 11 मई उन्नीस सौ इक्यावन। गुजरात में सोमनाथ मंदिर का उद्घाटन था। यह बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। आक्रमणकारियों ने कई बार इस मंदिर को तहस नहस किया था। औरंगजेब के आदेश पर इसे ढा दिया गया था। आजादी के बाद इसका दोबारा पुनर्निर्माण किया गया। तत्कालीन गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल को इसका श्रेय जाता है। 11 मई उन्नीस सौ इक्यावन को भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने ही मंदिर में ज्योतिर्लिंग को स्थापित किया था। कार्यक्रम में राजेंद्र प्रसाद के शामिल होने पर नेहरू ने आपत्ति जताई थी। नेहरू ने इसमें शामिल होने से साफ मना कर दिया था। नेहरू ने राजेंद्र प्रसाद को चिट्ठी लिखकर नाखुशी जाहिर की थी। साथ ही उनसे यह भी कहा था कि वो भी कार्यक्रम में शिरकत नहीं करें। सोमनाथ मंदिर के उद्घाटन कार्यक्रम से करीब तीन महीने पहले नेहरू ने तत्कालीन राष्ट्रपति को चिट्ठी लिखी थी। यह चिट्ठी तेरह मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को लिखी गई थी। उन्होंने लिखा था कि अगर आपको लगता है कि निमंत्रण अस्वीकार करना आपके लिए सही नहीं होगा तो मैं दबाव नहीं डालूंगा। नेहरू ने लिखा था कि प्रसाद की सोमनाथ मंदिर यात्रा राजनीतिक महत्व ले रही है, यह सरकारी कार्यक्रम नहीं है, लिहाजा उन्हें इसमें नहीं जाना चाहिए। दरअसल नेहरू नहीं चाहते थे कि राष्ट्रपति पद पर रहते हुए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किसी धार्मिक कार्यक्रम का हिस्सा बने। नेहरू को लगता था कि इससे जनता में गलत मैसेज जा सकता है। इसी के चलते नेहरू ने तत्कालीन राष्ट्रपति को रोकने की कोशिश की थी। यह और बात है कि प्रसाद ने नेहरू की एक नहीं सुनी और सोमनाथ मंदिर के उद्घाटन कार्यक्रम में शामिल हुए। नेहरू की चिट्ठी के जवाब में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने भी एक पत्र लिखा था। प्रसाद ने लिखा था कि मैं अपने धर्म को बहुत मानता हूं और इससे खुद को अलग नहीं कर सकता। फिर न केवल वो उद्घाटन में शामिल हुए बल्कि कार्यक्रम के अनुसार शिवलिंग की स्थापना भी की। आपको बता दें कि तत्कालीन गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल ने सोमनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण का प्रस्ताव रखा था। इसे लेकर उन्होंने महात्मा गांधी को पत्र लिखा था। गांधी ने इस प्रस्ताव की सराहना की थी, लेकिन शर्त रखी थी कि इसमें सरकारी धन खर्च नहीं होना चाहिए। पटेल ने इस शर्त का पालन करते हुए मंदिर निर्माण में अहम भूमिका निभाई थी। तो अभी के लिए इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी है, आप देखते रहिए DNP India. नमस्कार।